नमस्ते दोस्तों मैं किरिन मिस्रा अपने यूटूब चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ जैसा कि अभी तेवहारों का सीजन चल रहा है सामने गड़पती आ रहे हैं तो सब अलग-अलग तरीकों से अलग-अलग सामान से कुछ लड़ू बना रहे हैं जैसे हलुआई लोग बनाते हैं सेम प्रोसेस से सेम तरीके से सेम मेजरिमेंट से तो बनाना भी बहुत आसान है फटा-फट से बन जाती है और मैं आपको एक बाद सज बता रही हूँ कि मैंने ये लड़ू फर्स टाइम ही बनाये हैं तो बिल्कुल परफेक्ट मेजरिमें खेला है एक कप करीब तो कोई भी जैसे मेजर लीजिएगा तो नाप के ही लीजिएगा कोई भी कोटोरी या फिर काप वगरे सेट कर लीजिए तो सबसे पहले हम बेशन को छान लेंगे वैसे तो ये महीन वाला बेशन इसमें है कुछ नहीं लेकिन क्या है कि कभी-कभी यहाँ पे बेसन ले लिया है वैसे तो लड़ वेगर बनाने के लिए थोड़ा मोटा बेसन आता है लेकिन मैंने यह घर के जो नॉर्मल बेसन होती है पैकेट वाली जो आती है मैंने उसी को लिया है तो दो कप के करीब मैंने यहाँ पे बेसन को छान लिया है यह हमारा एक फाइन सा पाउडर बन के तियार हो गया है अब इसमें हम जो जिस कब से बेशन लिए थे सेम कब से हम हम यहाँ पर कटोरी से हम यहाँ पर पानी ले लेंगे तो मैंने यहाँ पर एक कटोरी पूरी पानी डाल दिया है और इसको एक बार mix कर लेंगे एक साथ में सारा पानी नहीं डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके ही डालेंगे तो इसको मैंने कर लिया है उसके बाद एक कप और ले लेते हैं लेकिन मैंने ये सारे पानी को नहीं डाला है आधा से थोड़ा सा कम ही पानी मैंने डाला है तो मतलब मैंने डेट को को थोड़ा सा कम इसमे पानी डाला है और सारे चीछम को अच्छे से मिक्स कर लेंगे fed लेंगे बहुत अच्छी तरीके से आप जितना fed के बनाएंगे आपका लड़ू उतना ही अच्छा बनेगा तो मैंने इसको अच्छा से मिक्स कर लिया है अब एक पहचान आप ऐसे भी कर सकते हैं जब इस तरीके से आप गिराएंगे तो ये ड्रॉप एक एक करके गिर रही है इसी तरीके का हमें बेटर चाहिए इसी तरीके से देखिए तो ये हो गया है इसमें हम थोड़ा सा कुछ और एड़ करते हैं तो मैंने यहाँ पे खाने वाला सोडा एड़ कर दिया है लगभग एक चुटकी से थोड़ा सा ज्यादा और मैंने यहाँ पे यलो फूड कलर यूज किया है आप चाहिए जिसमें हल्दी पाउडर का भी यूज कर सकते हैं या औरेंज वाला या फिर रेड़ वाले कोई भी फूड कलर आप यूज कर सकते हैं अच्छी तरीके से इसको फेट लेंगे तीन से चार मिनट का समय लेके फेटा है मैंने इतना टाइम आप लेके फेट लीजिएगा एक दम परफेक्ट बुंदी बनेगी हमारी इसकी ये देखिए ड्रॉप इस तरीके से गिर रही है बिल्कुल गोल बुंदी बनके तियार होएगी तो चलिए गैस की तरफ चलते है मैंने गैस में यहां पहले से ही तेल चड़ा दिया है ये रिफाइंड ओयल है और मेरे पास जहारा नहीं है तो मैं यहां पर इस बुंदी को इस तरीके से जो पूरी चानने वाली जो कल्ची होती है इसी में बनाओंगी और जो बेटर है मैंने उसको एक कप में ले लिया है इस तरीके से डालने में सुविधा होगी एक साथ में बहुत सारा हम नहीं डालेंगे धीरे धीरे करके थोड़ा थोड़ा करके ही डालेंगे इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा एक साथ में नहीं डालेंगे यह जैसे जैसे गरम होएगी बुंदिया हमारी सब साइड होती जाएंगी तो यह देखिए और जैसे कि एक दो आपस में चिपकी रहती है तो आप जो कल्ची से इस तरीके से हलका हलका तोड़ देंगे तो आपस में छुट जाएंगी तो यह हो गई है मैंने इन्हें उलट पलट के कम से कम तीन से चार मिनट सेक लिया है बुंदियों को हम छान के निकाल लेंगे सारे को यह जो आपस में थोड़ी चिपकी हुई है वो भी सब अलग हो जाएंगी तो मैंने सारण को एक बार में निकाल लिया है और दूसरे बैच का इसमें डाल दिया है आप देख रहे हैं एक-एक बूंद करके ही इसमें से निकल रही है तो वो तो रेड़ी हो गया है अब हम यहाँ पर चासनी बना लेते हैं जब हम ये बुंदी वाली लेड़ू बनाते हैं तो पहले से चास्नी बना के रेड़ी नहीं रखते हैं, बाद में ही बनाते हैं, तो जितना मैंने बेसन लिया था, उतना ही मैंने यहाँ पे चीनी ले लिया है, और सेम कौन्टिटी में यहाँ पे हम पानी ले लेंगे, मतलब दो कप पाणी है मैंने दो कप चीनी दो कप पानी पिल्कुल पर्फेक्ट लेट्डू बनके हमारा तेयार होएगा जितना बेसन उतना चीनी उतना पानी यह हो गया है एक बॉयल आने देते हैं तो इसमें एक बॉयल देखिए आ गया है तो हमें ये इस चाशनी को कोई तार बगर की चाशनी नहीं बनानी है इसको जब बॉयल होने लगे तो इसमें मैंने थोड़े से कूट के इलाइची पाउडर डाल दिया है फ्रेस इलाइची पाउडर का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है और साथ में ही मैंने इसमें उबाल आ जाए तो बन कर देंगे तो मैंने ये देखिए मेरी बूंदी सब कितनी अच्छी बन के तियार हुई है और जैसे एक दो थोड़ी मोटी रह जाती है न तो आप उन्हें थोड़ा सा हाथ से दवा देंगे तो इस तरीके से ये टुकडों में हो जाएगी तो बीना जारे की ये बूंदी हमारी बहुत अच्छी बन के तियार हुई है आप इन्हें इस्टोर भी करके रख सकते है तो चलिए गैस की तरफ चलते है तो चाशनी लगभग हमारी बन के तियार हो गई है जैसे मैंने बोला कोई तार वेगरे की चाशनी नहीं बनानी है जैसे गुलाब जामुन वेगरे की होती है, थोड़ी चिपचिपी सी, ओईली सी, तो उस तरीके की हमें चासनी बनानी है, तो हाथ में लेके थोड़ा ट्राइ कर सकते हैं, अगर इस तरीके से चिकना हाट लगे आपको जैसे तेल सा, तो मतलब हमारी चासनी बिल्कुल रेडी है, चासनी बन के तियार हो गई है, गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे, अभी गैस मैंने बंद नहीं किया है, और धीरे धीरे करके अपने जो सारी बूंदी है, उसको मैंने डाल दिया, इसको डाल लेने के बाद इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे, गैस की फ्लेम को मैंने लो किया है बंद नहीं करना है हलुआई लोग इसी तरीके से बनाते हैं उसके बाद धकल लगा के हम इसको तीन से चार मिनट तक ऐसी गरम होने देंगे तीन से चार मिनट के बाद मैंने गैस से उतार लिया था और ये देखिए बिल्कूल भी नीचे में सीरा नहीं है बिल्कुल सारा जो बूंदी है सीरा को सोक कर लिया है यह हमारा परफेक्ट लड्डू बनने के लिए तियार हो आप चाहे तो इसमें कुछ ड्राइफ फूट्स वेगर भी डाल सकते हैं लेकिन मैं इसमें नहीं डाल रही हूं और अभी यह थोड़ा गरम गरम है त बहुत फटा फट से बनके तियार होती है और थोड़ा से यह गरम है तो उपर उपर का लेते जाएंगे नीचे का फैलाते जाएंगे तो हमारी फटा फट से यह लेड्डू बनके तियार हो जाएगी हम इसी तरीके से अपने सारे जो लट्डू हैं उसको बना के तियार कर लेंगे आप साइज अपने हिसाफ से रक सकते हैं छोटा बड़ा तो ये देखिए मैंने सारे लट्डूओं को बना के तियार कर लिया है उपर से मैंने सिर्फ गार्निश के लिए थोड़े एक एक जो टुकड़े होते हैं काजु को उसको लगा दिया है आप किसी भी तरीके से इनको गार्निश कर सकते हैं बहुत ही परफेक्ट मेजरमेंट के साथ मैंने ये लेड्डू बनाया है और ये वीडियो मैं आज 3-4 दिन के बाद अपलोड कर रही हूँ और ये लेड्डू फिर भी बिल्कुल फ्रेश लग रहे हैं बिल्कुल क्रिस्टल नहीं पड़ते हैं इसमें इस तरीके से बनायेगा एक परफेक्ट मेजरमेंट के साथ बहुत ही टेस्टी बहुत ही आसान तरीके का लेड्डू है आप फर